Satsang का लाभ उठा रहे हैं। आपने अनेक वक्ताओं के, थोड़ा वॉल्यूम ऊपर करो, आपने अनेक वक्ताओं के विचार सुने और उस पर हमें मनन करना चाहिए। संतों के सानिध्य में कहा जाता है कि श्रवण सुनना, मनन विचार करना और निध्यासन। तो Satsang में अगर ये तीन काम हम करेंगे तो हमें मोक्ष की प्राप्ति होगी, शांति की प्राप्ति होगी। शांति ही मोक्ष है। ये Birat Satsang Samaroha इसी बात का साक्षी है कि हमारे संतों ने कहा है, बट विश्वास अचल निज धर्मा, सेवत राज समाज सुकर्मा, सबई सुलभ सब दिन सब देशा, सेवत सादर समन कलेशा। और कहा कि जहां पर ईश्वर की चर्चा होती है वो जंगम तीर्थ होता है, चलता फिरता तीर्थ, जहां पर एक व्यक्ति को ज्ञान की प्राप्ति होती है। एक तीर्थ होता है जहां पर किसी महापुरुष ने साधना की, उसकी साधना की पावनता से वह स्थान तीर्थ बन जाता है। कहीं नदियों का मिलन होता है, गंगा, यमुना और सरस्वती का मिलन होता है, उसको कहते हैं त्रिवेणी। कहीं पर प्रयागराज होता है, अलकनंदा और भगीरथ का संगम हो रहा है, उसको देवप्रयाग बोलते हैं, वो भी एक तीर्थ माना जाता है। परंतु जो जंगम तीर्थ होता है, इसमें हम लोगों का मिलन होता है सत्य से, सत्य की प्राप्ति होती है। ये आवाज ठीक करो, ये एक माइक कुछ बोल रहा है, एक कुछ कर रहा है, दो अलग अलग डिफरेंट वॉल्यूम हो रखी हैं।
तो सत्संग में जाने के बाद हमारा संगम, हमारा मिलन सत्य से होता है। और आपको यहां पर जो विचार सुनाए दिए, उन विचारों में भी इसी बात की पुष्टि थी, इसी बातों का हवाला आपको दिया गया। आप बड़े प्रेम से सुनेंगे, एकाग्रचित्त से सुनेंगे, तो हमारा यह प्रयास है कि आप उसको जानें। अभी अभी ये सुनाया गया कि यह मनुष्य तो संसार में क्यों भटक रहा है। संसार में तू भटक रहा है, परंतु तेरे अंदर ही सागर है। The ocean is right within you. ये माइक कुछ और आवाज इसकी है, तो अब ठीक है, अब छेड़ो मत। तो मैं कह रहा था कि हम एकाग्रचित्त से, डीप कंसंट्रेशन से सुनेंगे तो पता चलेगा कि the ocean is right within us, समुद्र हमारे अंदर है और समुद्र के अंदर हमें मोती चुगने हैं। कहा जिन खोजा तिन पाइया, कैसे मिलेगा प्रभु, प्रभु की प्राप्ति कैसे होगी? तो कहा जिन खोजा तिन पाइया, गहरे पानी पैठ, मैं बावरी खोजन गई रही किनारे बैठ। मोती उनको मिलते हैं जो समुद्र के अंदर डाइव करते हैं, समुद्र के अंदर जाते हैं, गोता लगाते हैं। अगर मैं समुद्र के किनारे बैठ करके लहरों को गिनता रहूंगा तो मुझे मोती नहीं मिलेंगे। ऐसे ही हमें ध्यान के जरिए अपने अंदर गोता लगाना होगा, अपने अंदर उतरना होगा। जब हम अपने अंदर गोता लगाएंगे, उतरेंगे, तब हमें राम नाम के मोती मिलेंगे। अगर हम चाहते हैं राम नाम के मोती मिले तो संसार को छोड़ करके, संसार के विचारों को छोड़ करके हमें अपने अंदर गोता लगाना होगा।
और आप जानते हैं कि अच्छे से अच्छा नाम भगवान का होता है। भगवान अपने विभूति पाद के अंदर गीता में समझाते हैं। वैसे तो गीता कहा गया, गीता सुगीता कर्तव्या किमई शास्त्र विस्तरई। गीता एसेंस है जो हमारे सनातन धर्म के अनेक विचार हैं, उसका सार है। और गीता को कहा कि गीता सुगीता कर्तव्या किमई शास्त्र विस्तरई, कि गीता के बाद और शास्त्र के विस्तार करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि गीता उसका सार है, एसेंस है। और गीता के अंदर भगवान क्या कहते हैं विभूतिपाद में कि सारे पर्वतों में हिमालय मैं हूं, सारी नदियों में गंगा मैं हूं, नागों में अनंत नाग मैं हूं। अर्थात संसार के अंदर जो सबसे अच्छी श्रेष्ठतम वस्तु है वो मेरा ही रूप है। इसीलिए भगवान को कहा गया सत्यम शिवम सुंदरम। तो भगवान अपने विभूति पाद के अंदर बताते हैं कि जो श्रेष्ठतम, उत्कृष्ट, अद्भुत चीज है। जैसे पुराने जमाने में लोग बहुत अच्छी चीज बनाते थे, तो बना करके क्या करते थे, आज भी कोई कलाकार बहुत अच्छी चीज बनाता है तो वो सरकार को भेंट कर देता है, फिर उसको इनाम मिलता है कि भाई इसकी कला बहुत उत्कृष्ट कला है। इसी प्रकार से जो भगवान का मैनिफेस्टेशन है, आपने देखा होगा लोग शालिग्राम को पूजते हैं और ये कहा जाता है गंडक नदी में ये प्राप्त होता है, नदी से निकलता है और ये गोल गोल पत्थर होता है, उसको आप अगर स्प्लिट करेंगे, उसका विभाजन करेंगे तो अंदर से एक चक्र बना होता है। विज्ञान कहता है कि ये एमोनाइट्स है। पहले हजारों साल पहले धरती पर एक कीड़ा था, कीड़े के रूप में, जिसको हम कहते हैं मत्स्य अवतार। भगवान का जब प्रकाट्य हुआ, भगवान का जब मैनिफेस्टेशन हुआ, जीवन जब प्रारंभ हुआ होगा अनादिकाल में, तो वो एक सेल के रूप में हुआ, एक कोशिका के रूप में हुआ। कोशिका बढ़ते बढ़ते एक मत्स्य के रूप में, पानी के अंदर विचरण करने वाले एमोनाइट्स के रूप में।
जब ज्वालामुखी आई तो ज्वालामुखी के अंदर वो एमोनाइट्स जो है लावा के पत्थर के अंदर बंद हो गया। इसीलिए आप शालिग्राम को उठा के देखो तो और पत्थरों से ज्यादा भारी होता है, उसके अंदर लोहे का तत्व होता है, और उसको आप तोड़ेंगे तो उसके अंदर से चक्र निकलेगा। तो यह माना जाता है कि भगवान का ये पैर है। साइंस कहती है कि जब सृष्टि का आरंभ हुआ होगा तब ये जीव सृष्टि में प्रारंभ में ये जीव पैदा हुआ, अर्थात जीवन का प्रारंभ, विष्णु भगवान की शक्ति का प्रारंभ, मत्स्य रूप का प्रारंभ। मत्स्य के बाद डेवलपमेंट हुआ तो कछुआ आया। कछुए में विलक्षणता क्या है कि कछुआ पानी के बाहर भी श्वास लेता है और पानी के अंदर भी लेता है। कछुए के बाद बराह अवतार आया और विकास हुआ। बराह अवतार के बाद जो है नरसिंह अवतार आया, हाफ मैन और हाफ एनिमल, और विकास हुआ तो वमन अवतार आया। अगर आप अफ्रीका के जंगलों में जाओ तो आपको ड्रॉफ मिलेंगे, बौने मिलेंगे, पिग्मी। पिग्मी माने बौने, बौने माने वमन अवतार। वमन अवतार के बाद अवतारों की श्रृंखला में और विकास हुआ तो राम, कृष्ण, महात्मा बुद्ध ये अवतारों की श्रृंखला में आते हैं। तो अवतारवाद का सिद्धांत केवल यह सिद्धांत है कि हमारा कैसे विकास हुआ, कैसे हमारा एवोल्यूशन हुआ, इसको सरल तरीके से समझाया गया है। It is a very scientific theory, बड़ी वैज्ञानिक थ्योरी है। इसीलिए हमारे शास्त्रों का अगर हम अवलोकन करें तो बिल्कुल हमारे शास्त्र विज्ञान सम्मत हैं। मैं एक डंडे को खड़ा करना चाहता हूं। कोई कहता है एक रस्सी से डंडे को बांध दीजिए। हमने डंडे को लिया, एक रस्सी बांध दी, तो क्या होगा? हम उसको छोड़ेंगे तो कहीं भी जाके गिर जाएगा, किसी भी क्षेत्र में गिर जाएगा। फिर आप कहेंगे दो रस्सी से बांधिए, हमने दो रस्सी से डंडा बांधा तो डंडा दाईं तरफ या बाईं तरफ गिर जाएगा। अगर हम तीन रस्सी से बांधते हैं तो डंडा खड़ा रहेगा। तो कहने का मतलब मिनिमम रस्सियों से, कम से कम रस्सियों से अगर आप डंडे को बांधना चाहें तो कम से कम रस्सी आपकी लगेंगी तीन, और तीन रस्सियों को आप अगर कस के बांधेंगे तो डंडा बीच में खड़ा रहेगा।
ऐसे ही भगवान गीता में कहते हैं कि ये संसार कैसे बना है? मिनिमम ये तीन गुणों से बना है। तीन गुण कौन कौन से हैं? सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण। ये तीन गुणों से बना है। साइंस क्या कहती है? That the fundamental particles of universe, the fundamental particles of matter are electron, proton और न्यूट्रॉन। ये फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं। और इनसे आप एटम के अंदर देखेंगे, बीच में न्यूक्लियस है, केंद्र है, केंद्र के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है और बाहर से इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, वो बंधा हुआ है। ऐसे ही एनर्जी को बांधने के लिए तीन गुणों की आवश्यकता होती है, पर वो एनर्जी जो है वो एट्रीब्यूटलेस है, वर्चुलेस है, गुण से तीत है, गुणों से अलग है। अर्थात वो इलेक्ट्रॉन नहीं है, अर्थात वो प्रोटॉन नहीं है, अर्थात वो न्यूट्रॉन नहीं है, बल्कि इनको चलाने वाली है। और हमारा शरीर क्या है? हमारा शरीर उसकी प्रयोगशाला है, उसका मंदिर है। मन मंदर तन भेष कलंदर, घट ही तीरथ नामा, एक शब्द मेरे प्राण बसत है, बहुर जन्म नहीं आवा। संत कहते हैं एक शब्द मेरे प्राणों में बसता है, जिब्या में नहीं। बहुत अच्छी बात कही कि भाई जीभ लग जाती है, अगर भोजन पे जीभ लग जाए तो हम कहते हैं जूठा हो गया। किसी ने पानी पी लिया, अजी जूठा हो गया, हम नहीं पिएंगे। परंतु जो प्राणों में शब्द रम रहा है, हर व्यक्ति के अंदर, प्राणों के अंदर जो शब्द रम रहा है, उसको जानने की बात है। और उसको कहा, कोटि नाम संसार में ताते मुक्ति न होए, आदि नाम जो गुप्त जब बूझे बिरला कोई। संसार में सैकड़ों नाम हैं, भगवान के अनेक नाम हैं, सहस्त्र नाम हैं, 108 नाम हैं, पर एक नाम ऐसा है जो गुप्त है। आदि नाम जो गुप्त जप, आदि नाम प्रारंभ से नाम, पहले से नाम, मां के गर्भ से जो आपके अंदर, आपके प्राणों के अंदर जो नाम रम रहा है वो है आदि नाम। बाकी तो नाम संस्कारवश हमारे अंदर आए। अगर हम शक्त हैं, शिव के उपासक हैं, तो शिव के हजारों नाम लेंगे।
शिव के, अगर हम शाक्त हैं तो भगवती के नाम लेंगे, अगर हम शिव के उपासक हैं तो शिव के हजारों नाम लेंगे, अगर विष्णु के उपासक हैं तो विष्णु के सहस्र नाम लेंगे, अगर शाक्त हैं तो माता के अनेक नाम लेंगे। पर हमारे संतों ने कहा, भगवान गीता में कहते हैं, हे अर्जुन, सबको देने वाला मैं ही हूं, देवताओं को भी मैं ही देता हूं, भूतों को भी मैं ही देता हूं, परंतु अज्ञानवश जिसको ज्ञान नहीं होता वो समझता है कि भूतों ने हमें कुछ दे दिया, प्रेतों ने हमें दे दिया, आत्मा ने हमें कुछ दे दिया, देवताओं ने हमें कुछ दे दिया। भगवान गीता में कहते हैं जो ज्ञानी होता है वो मुझे ही देने वाला मानता है और जानता है। सज्जनों, कोई भी मांगलिक काम हम करते हैं तो सबसे पहले हम गणेश जी की पूजा करते हैं। ओम गणेशाय नमः। और गणेश महाराज को कहा जाता है विघ्न विनाशक, कि हे महाराज आप हमारे विघ्नों का विनाश कर देना। मकान के दरवाजे के ऊपर हम गणेश महाराज को लगाते हैं। मांगलिक काम करने में गोबर का गणेश बना करके रखते हैं, कहीं सुपारी का गणेश बना के रखते हैं कि महाराज हमारे विघ्नों को दूर कर देना। गणेश महाराज कैसे विघ्नों को दूर करेंगे? गणेश का मतलब क्या है आपको पता है? गौरा देवी, माता पार्वती, गणेश की मां जो थी, स्नान करने गई गौरी कुंड में। गणेश की रचना करके बैठा दिया कि पुत्र किसी को अंदर मत आने देना। जब शिवजी घुसने लगे तो गणेश ने कहा तुम नहीं जा सकते, मेरी माता का आदेश है कि अंदर कोई नहीं जाएगा। शंकर जी ने कहा मेरा ही घर और मुझे ही रोकता है। दोनों में लड़ाई हो गई और शिवजी महाराज ने गुस्से में गणेश का सिर काट दिया। यह कथा आपको पता है। फिर क्या हुआ? पार्वती बड़ी नाराज हो गई, कहा मेरे पुत्र को जीवित करो। सारे देवता आ गए। देवताओं ने कहा भाई जिस समय गणेश महाराज का सृजन हुआ, जन्म हुआ, उस समय एक हथनी ने हाथी के बच्चे को जन्म दिया। तो कालगणना में, कालगणना में दोनों का जन्म का मुहूर्त एक जैसा था। तो हाथी के बच्चे को लाए और हाथी के बच्चे के सर को काट करके गणेश महाराज पर लगा दिया। यही कथा है।
तो पहली बात तो यह है कि गणेश का जन्म, पार्वती के पुत्र का जन्म और हाथी के बच्चे का जन्म एक टाइम पर हुआ। तो कालगणना के अंदर एक समय निर्धारित किया गया और ऑपरेशन करके सर लगा दिया। अब आप बताओ, किसी के दांत टूट जाते हैं तो डेंचर्स लगाता है, नए दांत। किसी के बाल उड़ जाते हैं तो हेयर ट्रांसप्लांट कर देते हैं। किसी का हार्ट खराब हो जाता है तो हार्ट ट्रांसप्लांट कर देते हैं। पर कभी आपने हेड ट्रांसप्लांट की बात सुनी कि आदमी का सर काट के दूसरा सर लगा दें? यह एक सोचने की बात है कि उस जमाने में विज्ञान इतना विकसित था कि आप सर को काट के दूसरे का सर लगाने की क्षमता थी। अर्थात the science was very very far fetched, very very advanced. आज हमारे पास बहुत कुछ है, पर हम ये नहीं कह सकते कि we can actually cut a person's head, हम किसी का सर काट के दूसरा सर लगा दें, उसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। आज इतना साइंस विकसित हो गया है, किसी का हम इलाज नहीं कर पा रहे तो हम उसकी बॉडी को कोमा में रख देते हैं, लिम्बो में रख देते हैं, और फिर यह सोचते हैं कि जब इसका इलाज हमें मिल जाएगा तो फिर से इसको जीवित करके और इसका इलाज करेंगे। आज हम क्लोनिंग कर रहे हैं, आपका डीएनए निकाल करके आप जैसा आदमी खड़ा कर देंगे। भेड़ों का क्लोनिंग हो रही है, आइडेंटिकल भेड़ पैदा की जा रही है। पर यह कल्पना करना कि आदमी का सर काट के दूसरा सर लगा दे, आज भी विज्ञान में यह पॉसिबल नहीं है। अब आप विचार करो कि अगर ऋषियों ने इसकी कल्पना की होगी तो उनकी इमेजिनेशन, उनका विज्ञान कितना विकसित होगा। इसलिए हमारे सनातन धर्म को हमारे ऋषियों पर गर्व है। आज आप टेस्ट ट्यूब बेबीज की बात करते हैं कि जिनके संतान नहीं होती, कहा जाता है टेस्ट ट्यूब बेबी से आप संतान पैदा कर सकते हैं। टेस्ट ट्यूब बेबी क्या है? हमारे कुंभज ऋषि ने घड़े के अंदर पैदा हुए थे, घड़े से पैदा किया गया था, वो भी टेस्ट ट्यूब बेबीज है। हमारे ऋषि हुए जिनको कणाद कहते हैं, जिन्होंने कण की थ्योरी दी कि कण में ऐसा अविभाजित पार्टिकल है जिसका आगे विभाजित नहीं हो सकता, और अगर आप उसको बांटेंगे तो वह शक्ति में परिवर्तित हो जाएगा। तो हमारे ऋषि मुनियों का विज्ञान इतना ऊंचा था।
तो गणेश महाराज कैसे विघ्न विनाशक हैं? क्योंकि हाथी जब सूंड से पानी पीता है तो पानी में लेकर के डालेगा, पानी सक करेगा, खींचेगा और मुंह में डाल के पानी पी लेता है। और सूंघता है तो सूंड को ऊपर उठा करके सूंघता है। तो हाथी की सूंड में पानी पीना एक कर्मेंद्रिय का विषय है और सूंघना ज्ञानेंद्रिय का विषय है। तो ज्ञान और कर्म का अगर हमारे जीवन में समन्वय हो जाए तो हमारे सारे विघ्न दूर हो जाएंगे। We have to attain the marriage of jnana and karma. हम कर्म ही कर्म कर रहे हैं और ज्ञान नहीं है तो भी कल्याण नहीं होगा। हम कितना ही कर्म करें और ज्ञान ही नहीं है, और ज्ञान है और उसको जीवन में ना उतारे, बैठे रहे, तो भी कल्याण नहीं होगा। ज्ञान और कर्म का समन्वय, इसीलिए लड़ाई के मैदान में भगवान ने अर्जुन को ज्ञान दिया और कहा ज्ञान लेकर के तू कर्म कर। ज्ञान और कर्म का समन्वय। एक व्यक्ति ने मुझसे पूछा कि गीता शास्त्र के अंदर भगवान कुरुक्षेत्र के मैदान में ज्ञान की चर्चा करते हैं, लड़ाई होने जा रही है, युद्ध की इच्छा लिए हुए सारे दोनों तरफ सेनानी खड़े हैं, एक दूसरे को मारने के लिए खड़े हैं, और लड़ाई के मध्य में मैदान के अंदर भगवान ज्ञान की चर्चा कर रहे हैं। भगवान ने वेपन्स की चर्चा नहीं की, बाणों की चर्चा नहीं की, अस्त्र शस्त्रों की चर्चा नहीं की, कौन सी स्ट्रेटजी अपनाई जाएगी जिससे दुश्मन को मारा जाए इसकी चर्चा नहीं की। भगवान ज्ञान की चर्चा कर रहे हैं, ऐसा क्यों? मैंने कहा अस्त्र शस्त्रों की कमी अर्जुन के पास नहीं थी, पर उसका माइंड ही बैलेंस्ड नहीं था। तो अनबैलेंस्ड माइंड से लड़ाई नहीं हो सकती है। भगवान ने अर्जुन को ज्ञान दिया कि अर्जुन तू अपने माइंड को बैलेंस कर, तेरा मन संतुलित होगा तभी तो तू लड़ पाएगा, और हमारा मन तभी संतुलित होगा जब हमको ज्ञान प्राप्त होगा। तो भगवान अर्जुन के माध्यम से समस्त मानव मात्र के लिए, हमारे लिए भी, आपके लिए भी, जो यहां बैठे हैं और जो नहीं बैठे हैं, सबके लिए भगवान कहते हैं तस्मात् सर्वेषु कालेषु मामानस्मर युद्ध च। हे अर्जुन, हे मानव, हर काल में तू सुमरण करते हुए मेरा ध्यान कर, कर्म करते हुए मेरा ध्यान कर। तस्मात् सर्वेषु कालेषु, सब काल में।
अब कितने काल होते हैं? चार काल होते हैं, जागृत, स्वप्न, सुषुप्ति और तुरिया। जागृत अवस्था है जैसे आप हम जागे हुए हैं, वी आर अवेक, आप मुझे देख रहे हैं, मैं आपको देख रहा हूं। स्वप्न अवस्था वो है हम जब सो जाते हैं और जो हमारे अंदर विचार होता है वो सपने के रूप में तब्दील होता है। सपने में हम राजा भी बन सकते हैं, सपने में हम भिखारी भी बन सकते हैं, सपने में हम नर भी बन सकते हैं, सपने में हम नारी भी बन सकते हैं। सपने में कुछ भी हो सकता है। जो विचार होगा वही आगे मैग्नीफाई हो जाता है, वही बढ़ जाता है। और जब सपना टूटता है, हम जब जागते हैं, देखते हैं बाहर, तो पता लगता है कि भाई नींद में सपना आया था। जागृत, स्वप्न, सुषुप्ति। आप बहुत थक गए हैं, प्रगाढ़ निद्रा आ गई, बिल्कुल ऐसे सो गए, किसी चीज का आभास नहीं है। ये आभास नहीं है कि हम नर हैं या नारी हैं, धनवान हैं या गरीब हैं, किस जात के हैं, किस जात के नहीं हैं। हर चीज का अभाव, total negation of worldly thoughts. संसारिक विचार आता ही नहीं है, बिल्कुल सो गए। जैसे कहते हैं भैया ये तो लक्कड़ की तरह सो रहा है, ही स्लीपिंग लाइक अ लॉग। वो है हमारी सुषुप्त अवस्था। पर केवल मात्र हमें संसार का आभास ना रहे, हमें नर है या नारी इसका आभास ना रहे, हम धनवान है या निर्धन है इसका आभास ना रहे, हर चीज का अभाव होना ज्ञान नहीं होता। इसलिए कहा यह सुषुप्त है। तुरिया क्या है? जिसमें सारे माया का ज्ञान ना होकर के अपने तत्व का, परम तत्व का ज्ञान हो, वो है तुरिया अवस्था। संसार की बातों का ज्ञान ना होकर के उस शब्द ब्रह्म का आभास हो, वह है तुरिया अवस्था। तो चार अवस्थाएं हैं और भगवान कहते हैं तस्मात् सर्वेषु कालेषु, सब काल में, चारों अवस्थाओं में है अर्जुन, तू कर्म करता हुआ मेरा सुमरण कर। अब सज्जनों, कैसे संभव होगा? अगर यह संभव नहीं है तो भगवान ने क्यों कहा? अगर भगवान ने यह कहा है अर्जुन को, भगवान ने मानवों को कहा है, मैनकाइंड को कहा है, मानवता को कहा है, तो संभव होगा? कैसे है?
हम आंख से दर्शन करते हैं मंदिर में, स्वप्न की अवस्था में आंख बंद हो जाती है, सुषुप्ति की अवस्था में आंख बंद हो जाती है, तो आप कैसे देखोगे? जितने भी हमारे वर्ल्डली काम हैं, कान से सुनना, चलना, ये सुषुप्त अवस्था में नहीं होते। जब नहीं होते तो निरंतर सुमरण कैसे होगा? तो हमारे संत कहते हैं कि प्राण का आना और जाना, श्वास का आना और जाना, ये निरंतर मनुष्य के अंदर हो रहा है। जागृत अवस्था में, स्वप्न अवस्था में, सुषुप्त अवस्था में और तुरीयावस्था में, चारों अवस्थाओं में हम श्वास लेते हैं और श्वास छोड़ते हैं। इसको संतों ने कहा, निरंजन माला घट में फिरे दिन रात, ऊपर आवत नीचे जावत, श्वास श्वास चल जात, और संसारी नर समझे ना ही बिरथा उमर बिहात। चंद्रमा पर क्या है, हमने रॉकेट के जरिए पहुंच करके पता लगा लिया। मार्स में क्या है, हमने रिसर्च के लिए सैटेलाइट्स भेज दिए हैं, अंतरिक्ष यान भेज दिए हैं, पर हम अपने अंदर नहीं जा पाए। अपना हमें पता नहीं है, बाहर क्या है इसको जानने की कोशिश है, पर जो अपने अंदर है उसको हम भूल गए, अपने प्राणों को भूल गए, अपने श्वासों को भूल गए। और श्वास चले जाए तो क्या कहते हैं, हंसा निकल गया पिंजरे से, खाली पड़ी रही तस्वीर। अगर ये श्वास चले जाए, मैं विदेशों में प्रचार कर रहा था, एक आदमी हमारे पास आया, कहने लगा आप भगवान के नाम की चर्चा कर रहे हैं, भगवान का नाम ले रहे हैं, भगवान के अस्तित्व की बात करते हैं, मैं कुछ नहीं मानता। मैंने कहा बहुत अच्छी बात, आप कुछ नहीं मानते। जो कुछ नहीं मानता उसको समझाना जल्दी आसान होता है, जो बहुत कुछ मानता है उसको समझाना जरा मुश्किल होता है। मैंने कहा अच्छा एक काम करो, आप ऐसा करो कि अपना मुंह बंद कर लो, अपनी नाक बंद कर लो। कहता ठीक है। उसने अपना मुंह बंद किया, नाक बंद करी। तो <laughs> थोड़ी देर के बाद कहता है अजी मेरा श्वास घुट रहा है, अगर श्वास नहीं लूंगा तो मर जाऊंगा।
मैंने कहा अगर आप श्वास नहीं लोगे तो मर जाओगे क्या? हाँ जी मर जाऊंगा मैं, I am suffocating, I want air. मैंने कहा आप जो सफोकेट कर रहे हो, श्वास लेना चाहते हो, ये श्वास क्या है? कभी इसके अंदर जाने की आपने कोशिश की? इसके बिना आप मर रहे हैं, जिसके बिना आप मर जाओगे। ये श्वासों को पहचानो जिसके बिना हम मर जाएंगे, जिसके बिना हम, जिसके साथ हम जीवित हैं और जिसके बिना हम मर जाएंगे। तभी तो कहा राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट, और अंतकाल पछताएगा जब प्राण जाएंगे छूट। तो वो अंतकाल, भगवान गीता में कहे अंतकाल चा मामेव, अंतकाल में जो सुमरण करते हुए शरीर त्यागता है वैसी योनि प्राप्त करता है। जैसे बहुत से लोग यहां Satsang में आए तो उनके अंदर विचार था कल हमें जाना है, कल बस पकड़नी है, तो ठीक सवेरे के टाइम नींद टूट गई। It is a setting of a biological clock. हम लोग सफर करते हैं, सवेरे हमें जाना है तो हम रात को सोते, चिंतन करते करते सोचते हैं, तो हमारा बायोलॉजिकल क्लॉक सेट हो जाता है। ऐसे ही जीवन पर्यंत अगर हम भगवान का सुमरण कर रहे हैं तो अंतकाल में भी भगवान का चिंतन होगा, और अगर जीवन में सुमरण नहीं किया तो अंतकाल में भी नहीं होगा। और जैसी जैसे विचार अंतकाल में होंगे वैसी वैसी योनि प्राप्त होंगी। आपने देखा होगा इजिप्ट के अंदर, मिस्र के अंदर फैरोज के टूम में, उसके कब्र में जो जो चीजों को फैरो पसंद करता था वो रखी जाती हैं कि भाई मरने के बाद जिस चीज की इच्छा होगी इसको प्राप्त होगा। हम भी ब्राह्मण को दान करते हैं श्राद्ध के समय कि भाई जो जो चीज इसको पसंद होगी इसको दान में दे दो, इसे प्राप्त हो जाए। तो हमारे अंदर इच्छा होती है, किसी की आत्मा आती है तो वो कहती है हमें फलानी चीज चाहिए, क्योंकि वो उसका चिंतन कर रही है। हम अगर शरीर छोड़ते हैं और भगवान का चिंतन करते हैं तो हमारा कल्याण होगा। भगवान कहते हैं जो मुझे भजता है वो मुझे प्राप्त करता है। तो आर्त, अर्थाती, जिज्ञासु और ज्ञानी, चार प्रकार के भक्त भगवान ने बताए। एक जिज्ञासु है, जानना चाहता है, जानता नहीं है, कोशिश कर रहा है, जानता नहीं है। आर्त, भय के कारण, गाड़ी पुल के नीचे नहीं उतरी, रुक गई, बच गई। हम देख रहे हैं मरते मरते बच गए, कहते अरे हे भगवान, हे राम, भगवान को भय से पुकार रहे हैं। कुछ लोग भक्ति करते हैं, भगवान जी मेरी लॉटरी निकल जाएगी तो मैं इतना मंदिर बना दूंगा। अर्थार्थी, अर्थ के लिए, पैसे के लिए, कामना के लिए। और भगवान कहते हैं जो ज्ञानी होता है वो मेरा ही रूप होता है, क्योंकि तत्व से मुझे जानता है। तो आज इस समागम में भगवान को तत्व से जानने की बात है, उस निरंजन माला को जानने की बात है जो निरंतर हमारे अंदर हो रही है। श्वासों का आना और जाना जब से हम पैदा होते हैं मां के गर्भ से, तब से हमारे साथ वो चल रहा है और उसी के माध्यम से हमारे निरंतर सुमरण हो सकता है, उसमें अंतर नहीं पड़ता। तो जो भगवान कहते हैं तस्मात् सर्वेषु कालेषु मामानुस्मर युद्ध च, हे अर्जुन तू सब काल में मेरा सुमरण कर, वो तभी संभव है जब सब काल में हम श्वासों की क्रिया को समझेंगे जो निरंतर हमारे अंदर हो रही है, जागृत अवस्था में, स्वप्न अवस्था में, सुषुप्त अवस्था में और तुरीयावस्था में। तो सज्जनों, गणेश महाराज जो विघ्न विनाश, हम जब ज्ञान और कर्म, ज्ञान प्राप्त किया और भजन किया, तो ज्ञान और कर्म का समन्वय हमें मालूम है कि पानी में हम चीनी मिलाएंगे तो शरबत बन जाएगा। आप चीनी रख दो, पानी रख दो और कर्म ही नहीं करोगे तो शरबत कैसे बनेगा? शरबत तो तभी बनेगा जब पानी में आप चीनी को डालोगे। तो ज्ञान का होना और कर्म का होना नितांत आवश्यक है। इसीलिए रथ के दो पहिए, एक कर्म का पहिया, एक ज्ञान का पहिया। जब रथ में दो पहिए लगते हैं, गाड़ी में दो पहिए लगते हैं, तो गाड़ी आगे चलती है। तो अपने जीवन में सज्जनों, ज्ञान को प्राप्त करके गुरु महाराज की भक्ति करना, गुरु महाराज ज्ञान को प्राप्त करना, ज्ञान के रास्ते पर चलना सिखाते हैं, भटकाते नहीं है। इसीलिए हम आरती में गाते हैं, नाना पंथ जगत में निज निज गुण गावें, सबका सार बताकर गुरु मार्ग लावें। संसार में अनेक रास्ते हैं, कोई शाक्त मार्ग है, कोई शिव का मार्ग है, शैव मार्ग है, कोई विष्णु का मार्ग है, वैष्णव मार्ग है, अनेक मार्ग हैं। तो कहा नाना पंथ जगत में निज निज गुण गावें, अपनी अपनी प्रशंसा करते हैं।
पर गुरु महाराज क्या करते हैं, सबका सार बताकर, वो सबका सार बताते हैं। एक समय बादशाह अकबर के मंत्रियों ने कहा बादशाह से कि आप बार बार बीरबल को तवज्जो देते हैं, बीरबल को आप इंपॉर्टेंस देते हैं, हमें भी सेवा का मौका दीजिए। आप कोई पहेली हमें देंगे, कोई हमें प्रॉब्लम देंगे, उसको हम हल करेंगे। तो बादशाह ने कहा ठीक है। बादशाह ने जमीन पर एक लकीर खींची और कहा कि इस लकीर को बिना मिटाए बिना छुए छोटी कर दो। अब सारे मंत्री सिर खुजलाने लगे, ये कैसे होगा, इसको छूना भी नहीं है, मिटाना भी नहीं है, तो छोटी कैसे होगी ये? थोड़ी देर में बीरबल आ गया। बादशाह ने कहा बीरबल, ये पहेली हमने इनको दी है, एक प्रॉब्लम दी है, ये जमीन पे हमने लकीर खींची है, अब इस लकीर को मिटाना नहीं है और छेड़ना नहीं है और छोटा कर देना है। बीरबल ने कहा बड़ा आसान काम है महाराज, मैं भी करके दिखाता हूं। उसने उसके बगल में लंबी लकीर खींच दी। लंबी लकीर के खींचते ही पहली लकीर छोटी पड़ गई। तो गुरु महाराज ज्ञान की लंबी लकीर खींचते हैं और लंबी लकीर के खींचते ही सारी लकीरें छोटी पड़ जाती हैं। आत्मा की लकीर, उस नाम की लकीर, नाम का मतलब एक स्पंदन है। मैं नाम बहुत से नाम उच्चारण कर रहा हूं, ये स्पंदन है। ये लकड़ी में भी स्पंदन है, वाइब्रेशन है। ये कैमरे जो फोटो खींच रहे हैं, इसके अंदर भी पल्स है, इसमें भी स्पंदन है। मैं जो बोल रहा हूं, मेरे वोकल कॉर्ड्स बोल रहे हैं और ये स्पीकर का डायफ्राम हिल रहा है, ये भी स्पंदन दे रहा है। Everything in the world is nothing but vibration. स्पंदन हो रहा है दुनिया के अंदर, और एक ऐसा स्पंदन है जो सबका आधार है, जो हमारे प्राणों के अंदर स्पंदन है, वो सबका आधार है, फाउंडेशन है। ये पंडाल लगा है, इसका आधार क्या है? जमीन। जमीन नहीं होती तो ये जो पाइप है और पंडाल है टिक नहीं पाता। ऐसे ही वो आत्मा सबका फाउंडेशन है। तो प्रेमी सज्जनों, हमारे महात्मा भाई आपके नेपाल क्षेत्र में प्रचार कर रहे हैं। भाई महात्माओं को मदद करनी है। हमारा टेलीविजन पर सत्संग होता है, नेपाल वन पर आता है, आपके फ्राइडे और सैटरडे, उसमें भी आप प्रवचन, हमारे प्रवचन ज्ञान विज्ञान युक्त होते हैं और हमारे प्रवचनों में हम नफरत नहीं सिखाते, हम सद्भावना सिखाते हैं कि सद्भावना आज हमारे परिवार को चाहिए, सद्भावना आज हमारे प्रदेश को चाहिए, सद्भावना आज हमारे देश को चाहिए और सद्भावना आज सारी दुनिया को चाहिए। आइए सद्भावना की ताकत से अपने नेपाल को मजबूत करें। हमरो नेपाल रामरो नेपाल। तो ये बड़ी खुशी की बात है। देखो, कल चीफ सेक्रेटरी साहब आए, कह रहे थे बागमती साफ करो, नारायण घाट को साफ करो। कितनी अच्छी बात है। आज मैं बाजार में जा रहा था, बड़ी सफाई थी, बाजार साफ नजर आ रहा था, बड़ा अच्छा लगता है। आपका घर साफ होगा तो लोग बड़ी प्रशंसा करेंगे, your house is very beautiful, बहुत अच्छा घर है आपका। और अपने मन को साफ नहीं करना, सारी बुराई जहां पर है, दुख देने वाली चीज है, सबको परेशान करने वाली चीज है मन। और मन में जो बुराई है, मन में जो गंदगी है, वो कब साफ करोगे? नारायण घाट को तो आज साफ कर दिया, बागमती भी साफ हो रही है, ये मन कब साफ होगा? तो देखो, मन चंगा तो कठौती में गंगा। रविदास चमार थे, चमार जूते बनाते थे। एक ब्राह्मण गया, रविदास जी मैं गंगा जी जा रहा हूं गंगा स्नान करने, कोई भेंट देनी है माता को? तो रविदास जी ने भेंट निकाली, कहा भाई ब्राह्मण देवता ये भेंट चढ़ा देना, पर चढ़ाना तब जब गंगा जी स्वीकार करे, अगर गंगा स्वीकार नहीं करेगी तो भेंट मत देना। ब्राह्मण गया, स्नान किया, याद आई, उसने कहा है गंगा मैया, रविदास भक्त ने यह भेंट भेजी है। तो एक गंगा जी से हाथ निकल के आ गया, हाथ ने भेंट को स्वीकार कर लिया। फिर दूसरा हाथ आया, उस पे एक कंगन था, प्रसाद था। ब्राह्मण देवता ने कंगन ले लिया, बड़ा अद्भुत कंगन था। उसने सोचा कि यह प्रसाद तो रविदास के लिए है, गंगा माता ने रविदास को प्रसाद दिया, पर रविदास जी क्या करेंगे इस कंगन का, ये तो राजा महाराजाओं का कंगन है, चलो राजा के पास ले चलते हैं। वो राजा के पास ले गया, राजा ने ले लिया। राजा ने लेकर के अपनी पत्नी मीराबाई को दिया। मीराबाई ने कहा महाराज ये एक कंगन का मैं क्या करूंगी, दिस इज ओनली वन, मेरा एक ही हाथ थोड़ी है, मेरे तो दो हाथ हैं, ये दूसरे हाथ का क्या होगा? राजा की समझ में आया, उसने कहा बात तो ठीक है, ये दूसरा कंगन चाहिए तभी तो ये जोड़ा बनेगा, अच्छा लगेगा। तो राजा ने ब्राह्मण को बुलाया कि ब्राह्मण देवता कंगन बहुत अच्छा था, हमारी रानी को बहुत पसंद आया, मीराबाई को बहुत पसंद आया, पर ये तो एक है, दूसरा चाहिए हमको। पंडित जी तो फंस गए। उन्होंने कहा भाई मैं तो इनाम लेने आया था, अब तो यहां पर मुझे सजा मिलेगी, दंड मिलेगा। तो ब्राह्मण देवता ने कहा भाई सच बोल दो। ब्राह्मण देवता ने कहा महाराज मैं रविदास जी की भेंट लेके गया, गंगा जी को चढ़ाई, गंगा जी ने यह प्रसाद दिया और मैंने समझा कि भाई रविदास जी क्या करेंगे ऐसे अद्भुत कंगन का, तो मैं आपके पास ले आया। अब ये तो कंगन रविदास के पास मिलेगा, हमारे पास नहीं है। मीराबाई ने जब कथा सुनी, क्योंकि तो पहले राजाओं की जो रानी होती थी वो पर्दे के पीछे सुनती थी, मीराबाई ने जब सुना तो मीराबाई को बड़ा अद्भुत लगा कि भाई ऐसे भी संत हैं। तो मीराबाई बड़ी दक्षिणा लेकर के, प्रसाद लेकर के, फल लेकर के, मेवे लेकर के चली। रविदास जी का प्रणाम किया, कहा महाराज मुझे दूसरा कंगन चाहिए। तो रविदास जी हंसने लगे और वो कठौती, लकड़ी का पात्र जिसमें वो चमड़ा भिगाते हैं, उसमें पानी भरा हुआ था, चमड़ा भिगाते हैं, चमड़े को सॉफ्ट करते हैं, हल्का नरम करते हैं, फिर काटते हैं। तो कहा मन चंगा तो कठौती में गंगा। तो उसी कठौती के अंदर दूसरा कंगन निकल आया। अगर हमारा मन साफ हो जाए तो हमारा मन ही मंदिर है, मन ही द्वारिका है। आपको पता है द्वारिका कहां पर है? बहुत दूर है, गुजरात में। और द्वारिका जाने के लिए बोट लेनी पड़ती है, नौका, तब जाकर के आप भेंट द्वारिका जाओगे। तो मन मथुरा, यह मन ही मथुरा है, दिल ही द्वारिका है और काया ही काशी है। आपका मन साफ हो जाएगा, ये सारे धाम आपके अंदर प्रकट हो जाएंगे और आपका जीवन धन्य हो जाएगा। तो मन चंगा तो कठौती में गंगा। तो आइए अपने मन को साफ करें, मन को निर्मल करें। योग सूत्र में कहा गया है चित्त वृत्ति निरोधश्च योगा, चित्त की वृत्तियों का निरोध ही योग है। ऐसे ही मन को साफ करना, इसको काशी बनाना, द्वारिका बनाना, मथुरा बनाना है।
तो कबीरदास कहते हैं, मन दिया तह सब दिया, मन के लार शरीर, अब देवन को कुछ नहीं, कह गए दास कबीर। मन दिया तो सब कुछ दिया, मन से ही भक्ति होती है। तभी तो कहा शास्त्रों में, मन एवं मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्ष मन बंधन का कारण है, माया में लग गया तो बांध देगा। आपने देखा कितनी कारें हैं, कितने कारों के मॉडल हैं। क्यों? एक मॉडल से किसी का मन संतुष्ट नहीं हुआ तो कितनी कारें बनी, कितनी वैरायटी बनी। कहीं जीप है, कहीं कार है, कहीं ट्रक है, कहीं मिनी ट्रक है। एक एक कार के कितने मॉडल हैं। This is all manifestation of mind. आपने फ्रिज देखा होगा, छोटे फ्रिज से लेकर के बड़ा फ्रिज। आप पेन देखने जाइए, और कभी-कभी आप अगर सुपरमार्केट चले जाएंगे तो इतना सामान देखने को मिलेगा कि आप कंफ्यूज हो जाएंगे, क्या खरीदें क्या ना खरीदें। ये सब मन की वैरायटीज। तो कहा मन दिया तह सब दिया, और मन मन एवं मनुष्य नाम कारण मोक्ष, मन बंधन का कारण है। और मन अगर भगवान के नाम में लग गया तो आपको ये मुक्त कर देगा। तो आइए भगवान का सुमरण करें, भगवान का सच्चा नाम प्राप्त करके अपना कल्याण करें, तभी ये Satsang का कार्यक्रम हमारे जीवन में सार्थक होगा। तो इन्हीं शब्दों के साथ यही मैं कहना चाहूंगा, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामय, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। पीर पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस नारायण घाट से कोई गंगा निकलनी चाहिए। मेरे सीने में न सही तो तेरे सीने में ही सही, कहीं भी आग, लेकिन आग जलनी चाहिए। सिर्फ हंगामा करना मेरा मकसद नहीं, सिर्फ हंगामा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी ये कोशिश है ये सूरत बदलनी चाहिए। इस सूरत को बदलने के लिए, समाज को बदलने के लिए, समाज के परिवर्तन के लिए आइए हम अपने आप को बदलें। युग परिवर्तन के लिए, to change the age, to bring the golden age, जो स्वर्गमय समय है युग परिवर्तन, उसको लाने के लिए हमें पानी को नहीं बदलना, हमें पेड़ को नहीं बदलना, आसमान को नहीं बदलना, जमीन को नहीं बदलना है, बल्कि बदलना है अपने मन को। हृदय परिवर्तन होगा तो युग परिवर्तन होगा। तो आइए हृदय परिवर्तन के जरिए युग परिवर्तन करें, अपने आप को बदलें, मन को पवित्र बनाएंगे तो हमारा जीवन पवित्र होगा और हमें मोक्ष की प्राप्ति होगी। इन्हीं शब्दों के साथ सबको मेरा दुआ आशीर्वाद।